अस्सलाम वालेकुम and welcome to wild rush. आज की इस वीडियो में मैं आपको मिलवाने वाला हूं एक ऐसे डरावने और ख़तरनाक नजर आने वाले आर्थ्रोपॉड छोटे से एनिमल से। वो एनिमल, वो आर्थ्रोपॉड जिसको आपने जब भी देखा होगा आपने अपने पैरों से उसे बड़ी बेरहमी से कुचल दिया होगा। उसके बारे में बहुत सारी गलत अफवाहें हैं कि वो आपके एक कान से घुसता है और दूसरे कान से निकल जाता है और उसकी 100 टांगे हैं, blah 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 blah. क्या सच है क्या झूठ है, पकड़ते हैं उसे, करवाते हैं बाइट। बने रहेगा मेरे साथ और देखते रहिएगा wild rush. तो जैसा कि मैंने पहले कहा कि वो दिखने में ख़तरनाक और डरावने हैं, ज़ाहिर सी बात है ऐसी चीज़ें जो हैं साफ़ सफाई वाली जगहों पर रहना पसंद नहीं करती। फ़िलहाल एक को मैंने इस नमी वाली जगह से पकड़ा है और उसको पकड़ने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि वो किस तरह की जगह पर रहना पसंद करते हैं। फिर पहले सेफ्टी फर्स्ट। <laughs> तो ये रहा हमारा आज का सब्जेक्ट। इसको मुझे पकड़ने दो। ये बहुत नाजुक होते हैं, मैं नहीं चाहता इसको मेरी वजह से थोड़ा सा नुकसान हो, इस वजह से मैं थोड़ी सी ग्लव्स पहना है, ग्लव्स में। तो इसको लेकर चलते हैं किसी और अच्छी सी जगह पे जहाँ पे बैठ के मैं आपके साथ इसकी इंफॉर्मेशन शेयर कर सकूँ। तो ये जगह बहुत कमाल की है, तो करते हैं इसको यहाँ पे रिलीज़। तो जनाब अभी आप जो मेरे हाथ में आर्थ्रोपॉड देख रहे हैं इसको बोलते हैं Centipede. इसको उर्दू और हिंदी में इसको जो है kan khajura बोला जाता है। आपके एरिया में आपकी ज़ुबान में इसको क्या कहते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो दुनिया में इन Centipede, इन कन खजूरों की 8000 से ज़्यादा अक़साम जो है पाई जा चुकी हैं। हमें जो नॉर्मली नज़र आते हैं वो इस तरह के लाइट येलोइश कलर में होते हैं या ब्राउन कलर में या डार्क रेड कलर में होते हैं। अभी ये देखें, ये आम पाया जाने वाला जो है हमें अक्सर औक़ात जो नज़र आता है ये वही हमारा जो है kan khajura Centipede है। अभी आते हैं इसके बॉडी पार्ट्स की तरफ। अभी आप इसके सर के ऊपर जो लगातार हिल रहे एंटीना देख रहे हैं, इन्हीं एंटीना से ये अपने शिकार को ढूंढता है और इस एंटीना के नीचे एक पंजा नुमा इसके जबड़े होते हैं जिनको forcipules कहा जाता है। अभी आप इसकी बॉडी के पीछे आप ब्लॉक से बने हुए नज़र आपको नज़र आ रहे होंगे, इनको कहते हैं सेगमेंट। हर सेगमेंट पे एक पेयर ऑफ लेग होता है, मतलब कि एक सेगमेंट में दो टांगें होती हैं इसकी। जब ये अंडे से निकलते हैं तो इनके 7 सेगमेंट होते हैं, मतलब कि इनकी 14 टांगें होती हैं। और जैसे जैसे इनकी उम्र बढ़ती जाती है, ये टाइम गुजरता जाता है, इनके सेगमेंट बढ़ते जाते हैं और प्लस इनकी दो दो टांगें भी बढ़ती जाती हैं। मैं आपको बड़ी मज़े की बात बताऊं कि इनके जो सेगमेंट और पेयर ऑफ लेग जो होते हैं ये ऑड नंबर में होते हैं, मतलब कि 1, 7, 5, 9, 13 इस तरह। तो कुछ लोग कहते हैं इसको जो है Centipede Kankhajura इस वजह से कहते हैं कि इनकी जो 100 टांगें होती हैं, तो ऑड नंबर में तो कभी भी जो है 100 नहीं आ सकता। तो आखिर में आपको सबसे अलग छोटा सा सेगमेंट नज़र आ रहा है, इसको रिप्रोडक्टिव सेगमेंट कहते हैं। तो अब आते हैं ये किन जगहों पे रहना पसंद करते हैं। मैं आपको बताऊं, बहुत सारे दूसरे जो आर्थ्रोपोड होते हैं उनके बॉडी के ऊपर वैक्सी लेयर्स होती है। वो वैक्सी लेयर वो तह जो आर्थ्रोपोड को मॉइस्चराइज करती है, लेकिन इस आर्थ्रोपोड, इस kankhajura के ऊपर, Centipede के ऊपर वो वैक्सी लेयर नहीं होती। इस वजह से ये नमी वाली जगहों पर रहना पसंद करता है। आपके घर में कहीं भी जहाँ भी नमी होगी या पुरानी ईंटें होंगी, सूखी लकड़ियाँ होंगी, आपके किचन में, आपके वॉशरूम में, घर के किसी भी हिस्से में आप जहाँ पे नमी होगी आप इसको जो है बड़ी आसानी के साथ उन ईंटों को, उन लकड़ियों को उठा के आप इसको जो है देख सकते हैं। अब आते हैं इनकी ब्रीडिंग सीज़न की तरफ। ये अपनी नस्ल की अफजाइश जो है कब करते हैं? मैं आपको बताऊँ कि स्प्रिंग में और समर में ये अपनी नस्ल की अफजाइश करते हैं। और एक मेल Centipede, एक नर kankhajura ज़मीन के ऊपर एक मादा जिसको स्पर्मेटोफोर कहते हैं वो रिलीज़ करता है, जिसको फीमेल बाद में इस्तेमाल करती है। उसको यूज़ करते हुए वो ज़मीन में जो है अंडे देती है। अंडों की तादाद 15 से लेकर 50 तक होती है। मैं आपको बताऊं कि फीमेल Centipede जो है वो अंडों की हिफाजत बहुत बेहतरीन तरीके से करती है, अंडों को दूसरे शिकारियों से बचाती है और इस बात का ख़ास ख्याल रखती है कि अंडों को फंगस ना लगे। इस वजह से वो अंडों की वक्फे वक्फे से सफाई करती रहती है। हैचिंग का टाइम जो है काफ़ी लंबा होता है। हैचिंग को एक महीने से लेके कई महीने या एक महीने से ऊपर का टाइम लग सकता है। ये डिपेंड करता है कि क्लाइमेट क्या है, मौसम किस तरह का है। हैचिंग के बाद मादा अपने बच्चों की बहुत ज़बरदस्त तरीके से हिफाजत करती है। इनकी कुछ इकसाम ऐसी हैं जो कि बच्चों की तब तक हिफाजत करती हैं जब तक कि वो बड़े ना हो जाएँ। तो अब आते हैं इनकी खुराक की तरफ, ये खाते क्या हैं। मैं आपको बताऊँ कि ज़्यादातर Centipede जो है नॉक्टर्नल होते हैं, मतलब कि रात को निकलते हैं। ये अपने जिसामत से छोटी चीज़ों को, छोटी हशरात को बहुत बेहतरीन तरीके से हमला करके खा लेते हैं, जैसा कि मक्खियाँ, छोटी मकड़ियाँ, लार्वास, दीमक और छोटे स्कॉर्पियन। बाज़ जगहों पे, बाज़ वीडियोज़ में आपने देखा होगा कि Centipede जो है बहुत बड़े साइज़ में होते हैं, वो चूहों तक को खा लेते हैं, छोटे सांपों तक को खा लेते हैं। तो ये डिपेंड करता है इनके साइज़ पे, इनकी नस्ल से, ये किस नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं। तो मैं बताऊँ, ये अपने इन्हीं दो एंटीना से अपने शिकार को जो है ढूंढते हैं और अपने जो forcipules, जो जबड़े पंजे नुमा होते हैं, उनके थ्रू जो है उस पर हमला कर लेते हैं और उसके अपने पंजे जबड़े उसके अंदर गाड़ देते हैं और वेनम छोड़ते हैं, जिससे इनका शिकार जो है उसको फालज हो जाता है। तो बाज़ दफ़ा कुछ इस तरह से होता है कि ये ख़ुद किसी के हत्थे चढ़ जाते हैं। अपने शिकारी, जब इनका शिकारी इनको पकड़ लेता है तो ये अपनी टांगों को अलग कर लेती हैं, तोड़ लेती हैं ताकि इनको भागने का मौका मिले। तो इनके जो शिकारी होते हैं वो छोटे चिड़ियाँ, परिंदे, छिपकलियाँ वगैरह होते हैं। ये इनका लाइफ टाइम बड़ा ज़बरदस्त कमाल का होता है। ये 4 से लेकर 5 साल तक जो है ज़िंदा रह सकते हैं। तो अब आते हैं मेन टॉपिक, इनकी बाइट की तरफ।
अगर ये इंसान के जिस्म पे चढ़ जाए तो बाज़ दफ़ा जो है एलर्जी हो जाती है, और अगर बाइट कर लें तो बहुत शदीद किस्म की दर्द होती है। आपको उल्टी भी आ सकती है, आपको हल्का सा बुखार भी हो सकता है, लेकिन डेथ के चांस नहीं होते। Centipede से आज तक पाकिस्तान इंडिया में डेथ जो है इनकी वजह से, डेथ की वजह से रिकॉर्ड जो है इनकी वजह से डेथ रिकॉर्ड नहीं हुई। तो अब आते हैं मेन टॉपिक बाइट की तरफ, ताकि मैं आपको बताऊं कि इनकी जो बाइट है वो किस तरह से होती है, कितनी पेन होती है। तो पहले मैं इसको अपने जो है अपने हाथ पे ऊपर आने का मौका दूंगा, ताकि क्या एलर्जी होती है, क्या चीज़ होती है मुझे भी पता चले। ये तो नीचे जा रहा है भाई, ऐसे नहीं तो ऐसे ही सही। अगर आपने इसको पकड़ना है तो ये तरीका होता है, आप इसका सर से पकड़ें यहाँ से। अब ये देखें इसने किस तरह से अपनी सारी उंगलियों से छोटी छोटी सी जो कांटे नुमा नीडल्स की तरह जो होती हैं सुइयाँ, मैं माज़रत चाहता हूँ कि मेरे पास इतना अच्छा कैमरा नहीं है, वरना मैं आपको ज़रूर दिखाता। इसने सारी जो है वो मेरी उंगली में गाड़ दी हैं। तो मेन मसला जो बाइट का है, ये बाइट करे फिर है, मैं करता हूँ तो फाइनली तो इसने बाइट कर लिया है। जोर लगाने दो इसको, ज़रा जोर लगाने दे, कितना जोर लगाती है ये। इसने अपने forcipules जो हैं वो अच्छी तरह से मेरे अंगूठे में जो गाड़ दिए हैं। तो इसकी पेन कुछ इस तरह से है कि जैसे आपको 2-3 जो शहद की मक्खियों ने आपको जो है काट दिया हो, लेकिन अभी तक फ़िलहाल मुझे कुछ फ़र्क पड़ा नहीं है, कुछ असर हुआ नहीं है। पेन का था एक्सपीरियंस, पेन का मैंने आपको वाकई में बता दिया कि छोटी शहद की मक्खियाँ जो हैं उन्होंने आपको जो है 2-3 जगहों पे आपको बाइट कर दिया, कुछ इस तरह की पेन है। तो ये थी Centipede KanKhajura के बारे में शॉर्ट सी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन। उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी और जगह पे किसी और रेप्टाइल, इंसेक्ट, बर्ड या एनिमल के साथ। देखते रहेगा wild rush. तो अभी टाइम है इसको रिलीज करने का। Bye bye. <laughs> सीधे हो जाओ।